एलो एर्यवन बॉड मॉर्निंग इंडिया आप सभी लोगा स्वागत है आपके इस चैनल पर आज का टॉपिक बढ़ा इंटरेसिंग लग रहा होगा और अगर आप थम्नील को देख रहोंगे लिखा हुआ गेट मैं रिडिट बीफोर थर्टी फिसको कटकर के लिखा हुआ इस when you are ready.Retire with, with enough money ठिसको कटकर के लिखाँ वह enough memories Become rich तुढ़ां अटि 2000 पर आपके लिखा हुआ हुआ पहु आपू। कि लिखा हुआ हुआ मैं की र्याव कुद इनुट। हुअ कर जा मैंक योद्टिधवी,$19 देखने सुनने में सब तो ये सब ठीक लगता है लेकिन फिर भी इसकी मीनिंग को समझना जरूरी है बहुत बार पहला बाला जो पॉइंट से वो तिंगल लोग समझ नहीं पाएंगे इस पॉइंट को समझ सकता है बड़ा असान नहीं है पहला बाला पॉइंट हो डिफरेंट है तो वह है कि वेन यू रेड़ी है तो मेंटली इस्टेबल होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है मैरीज जो है वो इंजॉइमेंट नहीं है नमरा रिस्पॉंसिबिलिटी है मैरीज तो लगता है कई लोगों कि यह रहे मस्त जॉइमेंट आप समझ रहों कि मैं जो बोलना चाहरा हूँ तो एक्शुली एक बिग रिस्पॉंसिबिलिटी के साथ लाइफ इस्टार्ट होती है और वो लाइफ अलग होती है जब बैचलर लाइफ से आप बाहर निकलते हो आप हटी हो ना क्योंकि अगर आप हैपिन रखोगे तो आप दूसरे को भी हैपि कैसे रखोगे तो यह बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है सेकंड वाला बड़ा अच्छा है कि रिटायर इनफ मेमोरीस तो रिटायर्मेंट के बाद आपके पास जो मेमोरीस होती है आप देखेंगांगे, MSD को कभी देखेंगे, और जी तने के बाद पृट्र मेमोरीस में रहती है तो आप कई बार देखेंगे, पड़ेंगी यह बहुए होंगे इस सब मेमोरीस मेरे बहुत काम किया होगी, क्योंकि हो सबता है, एक समय के बाद मैं पढ़ा ना पहँं तो फिर मैं यह सब को बहुत मिस करूंगा जिन चीज़ों को मैं enjoy करता हूँ जिन चीज़ों को लेखना enjoy करता हूँ whiteboard को enjoy करता हूँ technology by दुनिया एकदम day by day change होते जा रही है तो अभी भी मैं अपनी पुरानी चीज़ों को miss करता हूँ पुरानी चीज़ों को ही मतलब carry करता हूँ आपको पता होना चाहिए कि आप क्या होना चाहते हो जो आपको अगर ठीक नहीं है तो आप happy नहीं रह पाऊँगे आपके पास क्या है matter नहीं करता है mental status is very important next आपके पास है कि fall in love with someone beautiful इस वाले points को लोग agree करेंगे बट कोई मानने को ready नहीं होगा agree करना is different बट कोई मानने को ready नहीं होगा हर एक boy चाहता है कि इससे marriage करेंगे बड़ी beautiful लोग उसकी girlfriend एकदम लोग देखे कि क्या इसकी girlfriend है यह girl लोग चाहती कि husband यह boyfriend बड़ा handsome बट बड़ा जल्दी break up हो जाता है तो handsome लोग के बीच में जब चीज़े connect होती है सबके साथ नहीं होता है लेकि फिर भी 70% 80% में कई बरसा हो जाता है तो depend करता है कि आपको understand करने वाला लोग चीज़े सामने जो लोग यह वो आपको understand करना चीज़े तो individual जो आपके साथ में boyfriend हो girlfriend वो आपको understand नहीं करती है आपके किसी दूसरे रीजन के साथ आपके कारण को जोड़ा है जोड़ी है तो वो sustain नहीं करती चीज़े कितने ही दिन sustain करेगी कितने ही दिन sustain करेगी तो understanding वाला part बहुत ही important होता है अताब समझना आसान नहीं इस point को place point को अगर मैं बोल भी रहा हूं तो बहुत ही कम लोग agree करेंगे सपो लगी का ठीक है सर कुछ समय की बात नहीं enjoyment life का important है inner beauty is always important inner beauty का क्या मतलब है तो inner beauty का मतलब है कि आप जैसे इंसान हो जिस type के आप इंसान हो आपको understand करने के लिए बुद जरूरी है कि सामने वाला आपको understand करते हैं तो चीज़े balance में चलते रहती balance में अगर understanding अगर भुद कम है फिर आपको भी भी हो इस चीज़े नहीं चल पाती है ठीक है make life motor how happy I am यह भी आसान नहीं है कि लोग life का motor यह नहीं बनाना चाहते है कि मैं कितना earn करता हूं उसमें problem नहीं है लेकिन आप अगर work के साथ अगर आप enjoy करते हो आप happy work के साथ उसके बाद आप earn भी करते हो तो it's good इसमें को problem नहीं है लेकिन आपको लगता है कि आप work को enjoy नही successful लोग है उसमें से maximum लोग आपको लगता होगा कि को इंडर्स्टी चलाता है तो उस सुपर साथ बज़े या छे बज़े वहां पहुंच जाता है पूरा working देता हूँ अपने work को enjoy करता है काम करता है अपनी चीज़ों को दिखता अगली vision रखता है तो उसका involvement उस तरीके से अगर involvement उस तरीके से रहगा तो result भी वैसा होगा लेकिन आप अपने work को enjoy नहीं करते हो अपने work में आपका involvement नहीं आप focus person नहीं हो और आप सोचते हो हर बार कि मैं कितना earn करूंगा money तो good बात नहीं और many friends ये तो एकदम सही है यांग एज में बहुत सारे many friends वाला part बहुत ज ज़्यादा party तो ज़्यादा friend बन जाएंगे कितना ही time लगता है आपके real friends होना चाहिए जब आप problem में होते हैं तो लोग problem में सब भाग जाएंगे पीछे मौन के देखो कि कोई नहीं दिखेगा तो आपके friends होना चाहिए बड़े real होना चाहिए और तीन हो चार हो दो हो होता है तो आपका judgment वाला पार्ट बहुत ही important होना चाहिए अगर वो इस बात में based है कि उसको आपसे क्या फायदा और आपको इससे क्या फायदा तो प्रोफेशनल डील हो गई ना तो प्रोफेशनल डील और फ्रेंटिप में difference होता है तो प्रोफेशनल डील is a different और प्रोफ अब आजकल वोत कम और happiness lies in a small moment यह एकदम सच है यह मैं धिरे-धिरे सीखा हूं धिरे-धिरे सीखा हूं कि आपका happiness वाला पार्ट बड़ा different होता है मतलब मैं तो understand करता हूं मैं पहली बाइक लिए था था हम राइपूर कहते है बाइक खेदने और बहुँ छे-सार-डाट ल पैसा लगा था मैं कहां जाओं किसको बताओं लेकिन जब आज मैं और्डी मरस्री जब लेता हूं तो इस वेरी नॉर्मल वो फील या वो नहीं लगता है मतलब ऐसा कुछ बिग अचीवमेंट या कुछ ऐसा कुछ नहीं लगता है अब मैं BMW की साइकल लिया BMW की साइकल कम लोग के पास होती है लेकिन मैं कहीं पर अपडेट नहीं किया इस बात को क्योंकि अब मैं इन सब चीजों से उपर हूँ अब इन चीजों यह सब चीजे में को अट्रक नहीं करती है तो अब मैं मैं बहुती कम लोग को पता होगा कि मैं अधवियत के बड़ दे था इस बार तो मैं BMW की साइकल ले लिए असी में को रूटीन के लिए ले था अपना मॉर्णिंग और इमनिंग के लिए थोड़ा थोड़ा तो अब अलग पार्ट हो गया तो अब मैं को लगता ह कि आप अपने छोटे-छोटे जो मॉमेंट है उसमें हैपी होना सीखना चाहिए अगर आप हैपी नहीं होना चाहते तो कोई नहीं कर सकता और अगर अगर आप होना चाहते हो तो बिलकुल आप होंगे तो मेरे साथ सोचना है कि मैं थोड़ा सा वर्क अल्कॉलिक हूं मतलब कि में वर्क को बहुत ज्यादा इंवॉल्मेंट मेरा होता है और गीट इकिनमी में बहुत अध्यक डिपेंडेंट है तो कई बार लोग को लगता होगा कि या इतना काम क्यों करते मतलब इनको रिच प लेने आउंगा और दीन बार प्लान करते रहूंगा कि रिच कैसे बनना तरकि में पेलिक नहीं समझ पाथे जो दूसरे ब specially को सहमेंच पा थे कि तो लोगों का सुचने का नजरे बहुत होता है तो मेरा एक अलगी फील है मैं डारेक्टर हूँ लेकिन ऐसे टीचर में अपने आपको ज़्यादा जब भी क्लास के अंदर आता हूँ मैं को ऐसा किंग समान फील होता है और मैं को लगता है कि औरिजिनरिटी जो मेरी है वो यही है मेरा इंवॉल्मेंट बहुत ज़्यादा है इसलिए मैं इमोशनल डिफरेंट टाइप का हूँ लेकि मैं को कई बार लगता है कि मेरी फीलिंग ये वो कई बार हो सकता है कि नॉर्मल लोगों के समान फीलिंग नहीं रहती हो इतने सारे पॉइंट है और ये सब चीज है आपको रीर लाइफ में सीखना चीह Cul is हम सीख नहीं पाते कोई बार हम जानते हुआ भी लोग मैं को मेंसेज करते मैं टेली ग्राम में भी मैंसेज करते त가요 करते रहता हूं कि लोगे б cambiぎ problem का solution दे सकोूँ ऐसा कूई मैं कोई ऐसा कोई परसण नहीं हूँ जिसके पास हर चीज का solution है मैं कैसा परसंड उ 살न च्थिसके पास experience है और experience यह यह नहीं कि सर आप 39 की हो तो आपके पास experience बहुत है नहीं ऐसा निकाट इस 39 की एज में मतलब मैं इतना experience ले लिया कि 60 की एज वाले के पास जितना experience होता है उसलिए कि लोगों से connection इतना है लोग की बात को understand करता हूं लोग क्या कहना चाहते उसको समझता हूं लोग में से जब problem discuss करते तो उसमें कुछ हुपाते नहीं सबसे अच्छी बात है कि लोग मेरे सामने real रहते हैं मतलब problem discuss करते है problem कुछ बताते हैं कोई सोज भी नहीं सकता कि problem को इतना detailing में बताते हैं और मैं try करता हूं कि मैरे मैं अपने experience से उस चीज को solve कर पाऊं की नहीं कर पाऊं लेकिन एक good advice दे सकूं तो मान सकते हूं कि मैं good advisor हूं एक अच्छा advice देता हूं consultancy वाला part मेरा good है मैं लोगों के thought को जो negativity उसको हटाने की कोशिज करता हूं read करने की कोशिज करता हूं कि लोगों की problems क्या है negativity के कारण या in general situation के कारण हर बाद negativity भी नहीं होती है situation भी होती है कभी-कभी लोग गलत नहीं होते लेकिन वो time ऐसा होता है कि दो लोगों मेंसे कोई गलत नहीं है लेकिन time ही ऐसा था कि दो लोग अपने आप होके और अलग होके अब क्या कर सकते है मतलब बर situation ऐसी बन गई किसी का control नहीं होता है तो मैं try करता हूं कि लोगों को मिला सकता कभी-कभी यह सब करते-करते मैं यह भूल जाता हूं कि मैं क्या चाहता हूं तो मैं मैं पूरे दिर तक लोग की problem में involved रहता हूं लोग की problem solve करने में involved रहता हूं गेट इकेडमी के growth के लिए important रहता हूं कभी-कभी मेरा happiness क्या है तो फिर मैं कुछ समझ आता है कि मैं अपनी क्लास में जब पहुचता हूं तो एक अलग टाइप की happiness गेट अकेडमी को जब अलग brand बनाता हूं गेट अकेडमी के लिए प्लान करता हूं तो मैं happy हो जाता हूं तो ठीक है life is going life चलते रहे कि life तो रुखने वाली नहीं मेरे रहने या मेरे ना रहने अगे नहीं से life तो रुखे की नहीं और किसी की भी रहने ना रहने से life रुकती नहीं दुनिया तो चलते जाती है तो process है और ठीक है यह जब तक हम है हम लोग अपनी life को enjoy करते रहे तो मैं को ऐसा कभी नहीं लगता कि मैं 16 साल 17 साल से मेहनत कर रहा हूं तो मैं अपनी life को enjoy किया की नहीं तो कई बार लोग कभी-कभी यह सा हो जाता कभी-कभी लोग सुचते कि सर आप enjoy कब किये तो उनको पता ही नहीं कि मैं तो 16 साल से पे enjoy कर रहा हूं तो यह बहरा enjoyment है लोग Switzerland जाके सोचते होंगे कि वह जन्नत है मेरी जन्नत एक classroom है तो मैं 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 को एकदम clear है इसमें मैं को doubt नहीं है मतलब मैं ऐसा नहीं कि पांस दिन के लिए क्या मैं London नहीं जा सकता है मैं जा सकता है चाहो तो मैं अपना 쏙पिंग हमेशा लंडन से करो हर एक महने मैं एक बार में London चली ime लेकिन मेरा उसमें happiness नहीं है, actually मेरा उसमें happiness नहीं है, तो मेरा जिसमें happiness में वो कर रहा हूँ, तो लोगों को जिसमें उनका happiness हो करना चाहिए, और मैं enjoy कर रहा हूँ गाए बस ऐसे ही है, आपको भी ऐसे ही करना चाहिए, अब लोगों को देखके मासोचों कि लोगों के पास क्या है लोगों से क्या करना है मैंसे बहुत कम लोग जिनके पास मैंसे भी बहुत कम पैसा होगा मेरे इस्टुएंट्स होंगे जो लोग मैंसे बहुत कम कमाते होंगे बहुत ही कम कमाते होंगे लेकिन वो भी, Sujjelen गुम रहे, London गुम रहे, New Zealand गुम रहे, आस्ते ले गुम रहे, मैं को कभी खराब नहीं लगता है, तो मैं को क्यों खराब लगेगा, मैं दुनिया की सबसे अच्छी जगाप में हूँ, अपने classroom में, अपने इस्टुिबंट के साथ में हुँ, के दुनि करता है कि आप प्रेंड को लेना चाहिए तो चलो अच्छा आज का टॉपिक था जस्मे को लगा और आप ऐसे न्जोई करते रहे हैं आपने पॉइंट को बताते रहे हैं आपको कितना इड्वांटेज हो रहा है आपने जिंद्गी में कितना चेंजिस कर रहे हैं वाट सबस् प्रेंड लोग को भीजिए एक लिस्ट और फेस्बुक में सेर करते रहे हैं मस्त ग्रो करते रहे हैं और हैपी रहे हैं ठीक है ओके थैंक यू लव यॉव आल